आपि राम राम जी आज आपका स्वागा थे लाज यह कड़ावथ में आज हम हेल्दी रेसिपी आपके सामने लाएं हैं और ये रेसिपी आपको कोई नहीं बताएगा ये मैं खुद अपने खाने के लिए जब दीन में सब्जी खतम हो जाती है तो साम को अपने खाने के लिए स्पेशल सब्जी बनाए हैं बिल्कुल हेल्डी तो यह रिस्पिया आपको पसंद आए तो मैरे वीडियो को लाइक कीजिए और मैरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए यह दिखिए आपको हमने दिखाया मटर आधा किलो मुली है और एक पाव आलू है और एक छोटा सा फूल गोवी है यह देखिए हमने सारे को आलू को काट दिया है मुली को काट दिया है और गोवी को काट दिया है और इसको हम सब्जी बना रहे है बहुत हेल्दी सब्जी होता है और इसके साथ हम डाजेंगे इसमें पांचे हरी कटी मिर्च दो टमाटर और प्याज और देखें हमने कड़ाई दे दिया है और उसमें दो बड़ी चममच हमने रिफाइनल डाल दिया है यह देखें हम छोटा पति दम बना रहें अपने खाने के दिया तो ऐसी हेल्दी सब्जी आप भी बनाए और खाये और हेल्दी रहें तो यह वीडियो आपको आपने ऐसा सब्जी बनाया था तो आपको कैसा दगा देखिए हमने दो बड़ी चममच तेज दिया था और इसमें कटी मिर्च डाल दिये हैं और इसको थोड़ा भून देते हैं कि भूनने के बाद हम कि इसमें डालेंगे कि जो कटा प्याज रखे थे वह डालेंगे और इसको भी प्याज को कट डाल के और पांच मिनट के लिए इसको भून देंगे और इसी में हम जो भी काट कर रखे वह भी मिला दिये हैं और इसको भी हम भून देंगे दो मिनट भूनने के बाद फिर मटर डाल देंगे और इसी तरह आलू और मूली को डाल देंगे और धीरे गैस कर देंगे धीरे गैस करने के बाद इसको हम पांच मिनट के ज़िए ढकन से ढक देंगे दीरे गैस रखें और ढखकन से ढखें ताकि नीचे एक बार पांच मीटर के बाद चला के भी आप देख लें कि नीचे जल तो नहीं रहा है और यह सब्जी इतना बढ़िया बना हुआ है और हमने इसको खाया भी है बहुत टेस्टी सब्जी है और बहुत हेल्दी है देखें हुए हम नीचे से देख रहे हैं कि जद राया कि नहीं जद रहा है तो आप इसको चेक कर लेए घकन से ढहिए और इसमें हल्दी एकOGन नाम थोड़ा से डाले कि हलका सा यह पीला हो जायOT हुए ज्यादा नहीं और इस ही में स्वाधन सार नवक भाला देते हैं कि यह देखिए अपने धाबे पर हम बना रहे हैं देखिए आपको धरम पकोड़ी भी बन रहा है वो कड़ाई दिख रहा है आपको इसको अब धक दिया है और पांच मिम्मिट के बाद फिर हम इसको धकन हटा कर देख रहे हैं देखिए हमारा यह कितना हेल्दी सब्जी आ कि कि बनके त्यार हो रहा है तो आप ऐसे सबूली बनाए और ऐसे सबूली अपना कर खाए इससे आपका स्वास्त झीख रहेगा देखिए मसादा नाम का चीज नहीं है कोई भी नाम इसमेंग मसादा डाजै कोई कोई भी गरम मसाला नहीं है खाले इसमें नमक और हल्दी है और देखिए जो टमाटर हमने काटके रखा था उसको भी इसमें मिला दिया है और इसको मिलाने के बाद पांच मिनट तक गैस पर धीरे गैस पर मीडियम लो फिलम पर रखे और इसको छोड़ देंगे हमारी सब्ज तो मेरे वीडियो को जाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और और वीडियो आपको कोई बनवाना है तो कमेंट बाक्स मज़े लिखके बता है जब तक के दिये राम राम जी